इकाई एक, चित्र के संग संग। सुप्रभात बाल दोस्तों, कैसे हो? सुप्रभात टीचर। बाल दोस्तों, हमारे जीवन में कई सारी घटना या प्रसंग होते रहते हैं। कई बार हम अपनी आँखों के सामने कोई घटना या प्रसंग होते हुए देखते हैं। तो चलो, आज मैं आपको ऐसा ही एक प्रसंग सुनाता हूँ। आप सब ध्यान से सुनना। बाल दोस्तों, आज मैं जब सुबह को घर से स्कूल की तरफ आ रहा था, तब रास्ते में चलते चलते मैं एक सर्कल के पास पहुँचा। मैंने वहाँ देखा कि सर्कल के पास सामने ही एक साइकिल की दुकान वाला था। वो साइकिल के टायर में पंप से हवा भर रहा था। उसके सामने ही एक गुब्बारे वाला गुब्बारे बेचने जा रहा था। गुब्बारे हवा में उड़ रहे थे, क्योंकि वो गुब्बारे में गैस भरी हुई थी। गुब्बारे वाले के पीछे ही एक कुंजड़ी वाली, यानी कि सब्जी बेचने वाली टोकरी में सब्जियाँ लेकर बेचने जा रही थीं। वहाँ सामने ही एक कुत्ता रास्ते में मुँह लटकाकर लेटा हुआ था, मतलब कि वो कुत्ता आराम कर रहा था। साइकिल की दुकान के डंडे पर एक तोता बैठा हुआ था। सामने ही सड़क पर एक व्यक्ति बाइक पर बैठकर जा रहा था। बाइक के पीछे एक रिक्शा जा रही थी। रिक्शा में एक यात्री बैठा था। रिक्शा के पीछे दो कारें जा रही थीं। उसी सड़क पर एक मोची अपने सामान के साथ बैठा था और शायद वो ग्राहक की राह देख रहा था। उसी समय साइकिल वाला दुकानदार टायर में पंप से हवा भर रहा था। तभी अचानक टायर जोर से फटा और साइकिल वाला दुकानदार गिर पड़ा। वहाँ से गुजरती कुंजड़ी वाली, यानी कि सब्जी वाली के सिर पर रखी टोकरी से सभी सब्जियाँ जमीन पर बिखर गईं। तोता घबराकर उड़ने लगा। गुब्बारे वाले की लकड़ी पे डोरी से बंधे गुब्बारे अलग होकर यहाँ वहाँ हवा में उड़ने लगे। मोची का सामान इधर उधर बिखर गया। लेटा हुआ कुत्ता उठकर भागने लगा और रास्ते पर बाइक वाला गलत ढंग से रास्ता बदल रहा था, इसलिए रिक्शा वाला बाइक से टकराया। इस घटना से सर्कल पर सब इधर उधर हो गया। देखा बाल दोस्तों, एक टायर फटने के कारण सब कुछ बिखर गया।
ये घटना टायर फटने से हुई, क्योंकि साइकिल के टायर में पंप से हवा अधिक भर जाने से वो टायर फट गया और ये घटना हुई। तो बाल दोस्तों, आपने भी किसी ऐसी टायर फटने की घटना या कुछ और फटने की घटना देखी हो तो आप अपने स्कूल के मित्रों को आकर सुनाना।